इस Breaking news के साथ मैं आपका दोस्त अभिनव श्रीवास्तव आपके अपने चैनल English dose with अभी में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की न्यूज़ भी बहुत खास है और आप देख सकते हैं कि न्यूज़ जैसी है, क्या है आपकी न्यूज़ कि admission into various teaching education programs of regional institutes of education. दोस्तों, टीचिंग से रिलेटेड ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है। जो भी लोग दोस्तों अभी इंटर में हैं, इंटर अपीयरिंग मतलब हैं या फिर इंटर कर चुके हैं, उन्होंने अभी रिसेंटली पिछले साल इंटर किया है, तो दोस्तों उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ आज निकल के सामने आई है और एक नोटिफिकेशन निकला है दोस्तों, जिसमें अलग-अलग कोर्सेज़ के बारे में बहुत ही अच्छे कोर्सेज़ हैं दोस्तों, जिनमें आपको ग्रेजुएशन के साथ में कोई भी एक टीचिंग सर्टिफिकेट की डिग्री भी आपको दी जाएगी। तो दोस्तों आइए बढ़ते हैं अपनी पूरी न्यूज़ की तरफ। और दोस्तों ये मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप चाहें तो आप मुझसे व्हाट्सअप पे भी जुड़ सकते हैं। दोस्तों आइए देखते हैं क्या है पूरी न्यूज़। दोस्तों ये नोटिफिकेशन आप लोगों के सामने आ चुका है और आप देख सकते हैं कि National Council of Educational Research and Training NCERT New Delhi के द्वारा दोस्तों ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं टाइटल है आपका admissions into various teacher education programs of regional institutes of education. The National Council of Education Research and Training NCERT New Delhi is an autonomous organization set up in 1961 by the government of India. मतलब दोस्तों आप सम, ये 1961 से आपका NCERT जो है इसका ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत की गई थी by the government of India. Ministry of Education to assist and advise the central and state government on policies and programs for qua-, for qualitative improvement in school education and teaching education. The eight constituents units of NCERT, मतलब दोस्तों आठ NCERT की जो मेन ब्रांचेस हैं दोस्तों वो ओवरऑल इंडिया में आप देख सकते हैं। आपका R E Ajmer, R E Bhopal, R E Bhubaneswar, Mysore, Shillong, N I E New Delhi, C I E T New Delhi and P S S C I V Bhopal. मतलब ये आठ दोस्तों मेन ब्रांचेस, हेड ब्रांचेस हैं दोस्तों NCERT की जो इंडिया में हैं। अब दोस्तों आते हैं अपनी मेन जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है जिसको लेकर के मैं आप लोगों के लिए आया हूँ, वो ये है कि applicants are invited online from the eligible applicants for admission into various teacher education programs. दोस्तों मेन बहुत अलग-अलग से प्रोग्राम्स आप देख सकते हैं जो कि टीचिंग से रिलेटेड हैं, जिन्होंने अभी इंटर किया है उनके लिए स्पेशल ये बहुत बेनिफिशियल, बहुत ही अच्छे प्रोग्राम्स आए हैं जिनको करने से जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं कि वो ग्रेजुएशन, दोस्तों हम जब ग्रेजुएशन करते हैं उसके बाद हम कोई भी डिग्री या डिप्लोमा कोर्स करते हैं, जब भी हम टीचिंग से रिलेटेड, तो हमको लगभग पाँच साल का समय लग जाता है। आप देख सकते हैं कि आपका दोस्तों पहला आपका जो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर बीएससी बीएड चार साल का दोस्तों कोर्स है, जिसमें आपको बीएससी प्लस बीएड दोनों की आपको मान्यता दी जाएगी, दोनों का आपको जो है डिग्री दिया जाएगा। उसी तरह से दोस्तों आपके अन्य जो आगे के कोर्सेज हैं आप देख सकते हैं बीए बीएड वो भी दोस्तों आपका चार साल का ही ड्यूरेशन टाइम है। एमएससी एट सिक्स ईयर्स का दोस्तों कोर्स है, आपका बीएड टू इयर्स का कोर्स है। एम एड अगर आप दोस्तों करना चाहते हैं तो वो भी दोस्तों आपका टू इयर्स कोर्स है। Run under regional institutes of education, इसके जो भी आपने देखे हैं इनके रीजनल इंस्टीट्यूट्स, इन सभी में दोस्तों ये कोर्सेज रनिंग कंडीशन में है, मतलब आप यहाँ से कर सकते हैं। और उसी का दोस्तों नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए आया है कि the online application form is available twenty of May 2021, मतलब 20 मई से दोस्तों इसकी शुरुआत हो रही है ऑनलाइन होने की, जो कि 30 जून तक आपकी चलेगी दोस्तों। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, जो कि आपकी वेबसाइट भी आप देख सकते हैं कि W W W dot C E E dot N C E R T dot G O V dot in. इस दोस्तों ये वेबसाइट है, आप देख सकते हैं। कोई भी आप यहाँ पर देखिए कि common entrance examination C E E will be conducted at various centres across the country on July eighteenth two thousand twenty one. दोस्तों इसका एंट्रेंस एग्जाम होगा, जो प्रोसीजर रहेगा वो एंट्रेंस एग्जाम बेस्ड होगा दोस्तों। तो ये भी आपके लिए एक अच्छी खबर है कि आप अपनी तैयारी करके बेहतर प्रयास करके आप एडमिशन अच्छे से अच्छे इंस्टीट्यूट में पा सकते हैं, जिसका एग्जामिनेशन दोस्तों ओवरऑल इंडिया में, मतलब इंडिया भर के अलग-अलग सेंटर्स होंगे जहां पर इसका एग्जामिनेशन होगा, और जो कि आपका 18 जुलाई 2021 को दोस्तों होना है। आपकी ये वेबसाइट भी दी हुई है जिस पर आप जा कर के पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। For any query contact C E two thousand twenty one help desk phone numbers. दोस्तों ये फ़ोन नंबर्स भी आपको दिए हुए हैं, zero seven five five two six six one four six seven और सेकेंड नंबर आपका है zero seven five five two six six one four six eight and the email I D is C E E two thousand twenty one help at the rate Gmail dot com. दोस्तों ये आपके कॉन्टैक्ट नंबर्स भी मैंने आपको अब यहाँ पर बता दिया है, पूरी जानकारी लगभग मैंने आपको बता दी है। अब दोस्तों मेन आगे जानकारी की ओर थोड़ा सा चलते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपका ऑनलाइन दोस्तों बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से तीस छः दो हज़ार इक्कीस तक चलेगा। आपका एडमिट कार्ड 10 जुलाई से दोस्तों स्टार्ट हो जाएगा, आप 10 जुलाई से अपना डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड, और जो कि 18 जुलाई तक आपका चलेगा। बात करें दोस्तों आपके टेस्ट की कि कब आपका सी ई ई मतलब कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन होनी है, तो दोस्तों वो आपके 18 जुलाई को होगी। और जब भी आप दोस्तों आपके जो भी मार्क्स आप अचीव करेंगे उसमें आपके जो भी कोर्स हैं, चाहे वो B S C B Ed चार साल का कंबाइंड कोर्स हो या बी ए बी एड चार साल का या एम एस सी एड छः साल वाला कोर्स हो, तो उसके मार्क्स को दोस्तों आपको अपलोड करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा ऑनलाइन। तो उसकी डेट भी दोस्तों 25 जुलाई है। और उसके बाद यदि आप बी एड या एम एड के लिए अप्लाई करते हैं तो आप 30 जुलाई तक अपने मार्क्स को सबमिट कर सकते हैं ऑनलाइन। और दोस्तों आपको बता दें कि इसका जो रिजल्ट है, मेन रिजल्ट दोस्तों वो आपका डिक्लेरेशन, अगर मैं बात करूं चार साल के कोर्स की जो combined course BSc BEd है और या आपका बीए बीएड है या फिर एमएससी एड छः साल वाला, ये एक जुलाई सॉरी एक अगस्त तक आपका आ जाएगा। और जो बीएड या एमएड का है दोस्तों ये पाँच अगस्त तक दोस्तों आपका पूरा का पूरा एकदम क्लियर रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। और आप अपने जो भी आपका कोर्स है आप उसको अच्छी तरीके से उसमें तैयारी करते हुए अपने लक्ष्य को, जो भी आपका लक्ष्य है, यदि आप अध्यापक बनना चाहते हैं तो आप हायर एजुकेशन में भी जाने के लिए दोस्तों ये बेस्ट कोर्सेज हैं। अगर आप चाहें तो आप इसके लिए भी ऑनलाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो आप मेरी अच्छी लगी हो आपको तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ें। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।